नमस्कार आप देख रहे हैं हर्यार्णा न्यूज अच्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ छवी आईए रोख करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की ओर सिर्मार जिला के धॉलकुआ छेट में एक खड जोकी बरसात में बहुत विक्राल रूप ले लिता है और ग्रामिन लोगों को बहुत समस्या का सामना करना पड़ता है यहाँ पर लगभग 10 करोड की लागत से बनने वाले दो पुलों का नहन के विधायक अजय सोलंकी ने विदिवत रूप से भूमी पुजन किया उन्होंने अधिकारियों को निर्देश भी दिये कि जल्द प्रात्मित्ता के आधार पर इन पुलों का कारे शुरू किया जाए इससे पूर्व अजय सोलंकी का धौरकुआ पहुचने पर जोड़ार स्वागत किया गया विधायक अजय सोलंकी ने बताय Ja की ये खड़ आयायायम के साथ लगता है और पर साथ में लोगों की परिशानी का सबब बनता है इसलिए यहाँ पर दो पुल बनाये जा रहे हैं ताकि लोगों को सुविधा हो सके दिये हैं ताकि लोगों को लाभ मिल सके नाहन से हमारे समबात गाता जीटेन रुठाकुर की रिपोर्ट प्रियासर तैसर का और विभाग को भी निर्देश है उस ही संदर में आज हम जिस जदा खड़े हैं तीन क्रोड एक लाग का एस्टिमेट के डिपोस्ट है इसकी जो एक कारे कुल भी बनना है और लबाना वस्ती के लिए का सलग बनने जारी है और एक यह आयम कार हो रहा है ज पारिश के बाद जो है यहां पर कुल साथ में काफी तिकत में रहते हैं तो इससे बहुत बड़ी एक खड़े को सुभधा भी मिलेगी और आई एम जैसा सल्थान वह भी जल्दी से जल्दी जो है यहां पर रियाशीर होगा जिससे जिया इस खड़े का आगवान खड़े ज कौन को दबाना न भूले